बहुत बहुत thank you, thank you. हम बहुत बहुत आभार आप सबका। और सर्वप्रथम मैं डॉक्टर गुमाश्ता, ये 3rdWorldRamayana के आयोजकों को, दीदी को मैं तहे दिल से मैं, मैं आभार व्यक्त करना चाहूँगा कि आपके सौजन्य से अपनी संस्कार धानी जबलपुर में एक बार फिर आने का मौका मिला और शुभारंभ हुआ नर्मदा जी की आरती से। और जब भी नर्मदा जी के पास जाते हैं बहुत ऊर्जा प्राप्त होती है, रिचार्ज रिफ्रेश होके जाते हैं। कहा जा रहा था कि ये कॉन्फ्रेंस दिल्ली में क्यों नहीं करी गई, क्योंकि दिल्ली में बहुत सारे महानुज, महानुभाव आ सकते थे, बहुत सारे और भी स्कॉलर्स आ सकते थे, लेकिन मैं बहुत बहुत खुश हूं कि गुमाश्ता जी ने इसे केंद्रित रखा है जबलपुर में, मध्य प्रदेश में। आधी तो ramayana यहीं पे <laughs> जो, जो सारे हैं उनके प्रकरण यहीं पे तो एनैक्ट हुए। चित्रकूट इधर है, हमारी परिक्रमा इधर होती है, और यहीं से बेस बनाकर भगवान राम जो थे वो गए थे दक्षिण भारत की ओर और वहां से श्रीलंका की ओर। जो पहली बार आर्य जाति का जो हमारा अभियान था वो दक्षिण भारत की तरफ गया और श्रीलंका पे फतेह करी। और, अ, श्रीलंका पे फतेह से ज्यादा ये फतेह थी ईवल, नो, जो, जो कि, जो कि पाप है उसके ऊपर फतेह वहां पे की गई। और श्री राम, श्री कृष्ण, ये सब अवतरित चेतना के स्वरूप हैं, ये सब के सब अवतरित चे-, चेतना के स्वरूप हैं। और हमारे इतिहास में अवतरण, incarnation is a view of history. देखिए, जो Arnold Toynbee school of history है, वो लोग कहते हैं साहब कि इतिहास को रचते हैं the great leaders, Stalin, Hitler, Churchill इत्यादि इत्यादि, they make history. The Marxist school of history says नहीं, ये तो लेबल है, हिस्ट्री बनाती है द फोर्सेस ऑफ हिस्ट्री। जो इतिहास की जो तरंगे हैं वो उछालती हैं कई लोगों को, तो वो लेबल लग जाता है ये हिटलर ने सेकंड वर्ल्ड वॉर करी, लेकिन वो फोर्सेस थे ग्रेट डिप्रेशन के, इकोनॉमिक रुइन के, जिन्होंने हिटलर जैसे एक पागल इंसान को यहां तक पहुंचा दिया कि वो आताताई बन गया। लेकिन हमारा जो भारतीय इतिहास है, ये कॉम्बिनेशन ऑफ these two है। यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानिर्भवति भारत, जब जब धर्म की ग्लानि होती है, that means the forces of history create a situation, तब तब एक अवतरित चेतना आती है, भगवान खुद आते to set the things right, ठीक है। और वो जो है वो दोबारा हमारी जो सनातन मूल्य हैं उनको उजागर करते हैं, ठीक है। और ये जो प्रक्रिया है, ये जो नव दशा अवतार की जो प्रक्रिया, नौ अवतार आ चुके हैं, दसवें आने वाले हैं, ये ना सिर्फ रिस्टोर करता है। यू सी, एक है कि साहब बहुत हानि हो गई, बड़ा नुकसान हो गया, तो आप लाके वापस समन्वय पे ले आए। आ, मेरे कुछ विदेशी मित्र भी हैं, तो मैं बीच-बीच में अंग्रेजी भाषा में भी आऊंगा। It's not that you are just restoring the condition to normalcy. No, this is a part of evolution. अरे साहब, ये उत्कृष्टि की प्रक्रिया है। आप देखिए जो हमारे नौ अवतार हैं, मत्स्य अवतार, बड़ी विशाल मछली, विशाल काय वेल के रूप में समुद्र में पैदा हुआ। जीवन कहां शुरू हुआ? समुद्र में शुरू हुआ, ठीक है। पहला अवतार विशाल काय मत्स्य के रूप में मत्स्य अवतार। दूसरा अवतार एम्फीबियन। नाउ लाइफ समुद्र से तट की तरफ आती है, शोर की तरफ आती है। कुर्मा अवतार जो समुद्र में भी रहता है, जो कछुआ आपके समुद्र तट पे भी आके अपने अंडे वहां दे के जाता है। The amphibian life, marine life, amphibian life. और फिर उसके बाद वराह अवतार, mammal, full fledged quadruped, Varaha अवतार, एक wild boar, gigantic wild boar के फॉर्म में। अगर आप भीमबेटका की केव्स में, गुफाओं में जाएं भोपाल के पास, तो वहां एक जो गुफा में बड़ी भारी एक विशाल काय जो वाइल्ड बोर की वहां पेंटिंग की हुई है, और उससे लोग डर के भाग रहे, ठीक है। वराह अवतार। और उसके बाद द स्टोन एज मैन, कैसे बड़े बड़े बाल होते होंगे, बिल्कुल भीषण लायन जैसा लगता होगा, नरसिंह अवतार, हाफ मैन हाफ लायन। आप देख रहे हैं द एवोल्यूशनरी प्रोग्रेशन, एवोल्यूशन दर्शा रहा है ये अवतार श्रृंखला। और उसके बाद वामन अवतार, रामा पिथिकारस, जो छोटे बौने स्वरूप में जो मानव, और वो जावा, सुमात्रा, बा, बाली, इन आइलैंड्स में वहां पे अवशेष मिले हैं। बानर रूप एक बहुत छोटा ड्वार्फ फॉर्म में ह्यूमन। तो वामन अवतार छोटा सा, लेकिन वो बड़ा होकर उसने तीन कदमों में धरती, आकाश, स्वर्ग सब उसने तीन कदमों में नाप लिया, केवल तीन तीन कदमों में। तो वो था वामन अवतार। फिर जो ह्यूमन श्रृंखला शुरू होती है परशुराम अवतार से। मा, माफ कीजिए, मैं ये जरूर बताना चाहूंगा कि पिता की तरफ से परशुराम और माता की तरफ से द्रोण है, तो अगर मुझे गुस्सा ज्यादा आ जाता है तो माफ कर दीजिए। <laughs> तो परशुराम अवतार, परशुराम मतलब परशु जिसका था, वो बड़ा बैटल एक्स हाथ में लेके उसने वध कर दिए जो आताताई थे उस जमाने के, सोशल रेवोल्यूशन क्रिएट करी आताताइयों के बरखिलाफ, जबकि जो उस वक्त के राजा थे वो बहुत जुल्म करने लगे, तो उनको काट मारा वहां पे। पिता की हत्या का बदले के अंदर उसके उसके आक्रोश में उसने इक्कीस पुश्तें खत्म कर दी उन राजाओं की। ठीक है, सोशल रेवोल्यूशन क्रिएट करी परशुराम अवतार। और राम अवतार के साथ आप you come to मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम। ठीक है, एग्जाम्पलर एग्जाम्पलर ऑफ वर्च्यूज। और जो moral and ethical tone Ramayan की है वो कितनी लॉफ्टी और कितनी ऊंची मॉरल एथिकल टोन है। ठीक है, मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जो कि एक एग्जाम्पल है, एक एक उदाहरण है पूरी विश्व के लिए, ना केवल उस जमाने में, आज तक इतना परफेक्ट कंडक्ट वो किसी और का नहीं है। जब तक हम महाभारत तक आते हैं तो जो मॉरल एथिकल टोन है वो बड़ी डिग्रेड हो चुकी है। वासना से भरा, क्रोध से बड़ा, जेलसी, ईर्ष्या, बिल्कुल वही टोन है जो आज की है। द ज़ाइटगाइस्ट जो जर्मन शब्द है महाभारत का, is exactly the same as it is now. लेकिन जो रामायण की एथिकल टोन है, इट, वो एक कट अबव है। और उस वक्त उससे परफेक्ट, राम अवतार से परफेक्ट शायद और अवतार आया नहीं है आज तक। ठीक है, श्री राम अवतार। ठीक है, उसके बाद श्री कृष्ण अवतार। ठीक है, और वो श्री कृष्ण का कहते हैं कि वो घोर अंगिरस के शिष्य थे। अथर्ववेद में जो लिखने वाले ऋषि हैं वो अथर्वन और अंगिरस ऋषि हैं। अथर्वन और अथर्व अंगिरस कहा जाता है। ठीक है, और उनके घोर अंगिरस के शिष्य थे महाराज श्री कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण। ठीक है, और उन्होंने उस वक्त की जो बड़ी बड़ी शक्तियां थी, उन्होंने देखा कि इनका नाश करना पड़ेगा, ये बहुत ताकतवर हो चुके हैं। इंडिविजुअल जो इंसान थे, मंत्र सीख के, मंत्र विद्या सीख कर कोई ब्रह्मास्त्र चला सकता था, कोई नारायण अस्त्र चला सकता था, कोई सर्पास्त्र चला सकता था, दुनिया का विनाश कर सकता था, अग्निआस्त्र, जल का वो बाढ़ ला सकता था। तो ये लोग खतरनाक हो रहे थे, ये लोग खतरनाक हो रहे थे। वो श्री कृष्ण ने ये इंश्योर किया कि महाभारत हो, दोनों तरफ की बड़ी बड़ी शक्तियां एक दूसरे से टक्कर ले और खत्म हो जाए। देखिए, जब श्री कृष्ण को क्या कोसा, धृतराष्ट्र की पत्नी गांधारी ने श्री कृष्ण पे इल्जाम लगाया कि ये युद्ध सब तेरी, तूने किया है। तो उन्होंने हाथ जोड़ के चुप होके सुन लिया, क्योंकि जब कोई कर्म करना पड़ता है वो अच्छे बुरे मोरालिटी से हटके वो देख रहे हैं विश्व का कल्याण। इन लोगों का मरना जरूरी था, इन लोगों का मरना जरूरी था, इसलिए उन्होंने जो है ये युद्ध कराया। हालांकि ऑन द सरफेस लगता था कि वो आखिरी तक वो शांति के लिए ट्राई करते रहे, आखिरी तक कि पांच गांव दे दे, बोले एक गांव नहीं दूंगा, बोले एक गांव, बोले पांच गांव, तो बोले एक गांव दे दो, अब चलो खत्म करो। तो बोले जितनी सुई का सिर होता है ना श्री कृष्ण भगवान, मैं उतनी भी जमीन नहीं दूंगा। तो बोले, फिर तो युद्ध होगा, फिर तो युद्ध होगा। और जब युद्ध हुआ, ये दोनों शक्तियों को लड़ाया और जिनको जिनको इस संसार से ये विद्या ही चले गई, ये विद्या ही खत्म कर दी, क्योंकि खतरनाक हाथों में जा रही थी, ऐसे हाथों में जा रही थी जिसपे अपना कोई संयम नहीं, अंकुश नहीं है, कोई मॉरल कंपस नहीं है, तो ऐसे के हाथ में ये विद्या नहीं रह सकती। तो भगवान खुद आए। देखिए जो स्ट्रैटेजिक थिंकिंग जिसको बोलते हैं कितनी ज्यादा थी। तो ये थे श्री कृष्ण भगवान। और फिर भगवान बुद्ध, जिन्होंने वेदों को जो है दूसरा एक वो मोड़ देना, इंटरप्रिटेशन देने की कोशिश करी, वेदों से हट के बोला मैं नहीं मानता। और उन्होंने जो है आज अगर आप जानना चाहते हैं अवतार फिनोमेना क्या है, तो बुद्ध एक हिस्टोरिकल पर्सनालिटी है जिसको सब के सब लोग जानते हैं। पूरे दक्षिण एशिया में क्या पूरी दुनिया में बुद्ध की प्रतिमा सारी जगह अमिट छाप छोड़ गई, चाहे लाओस, चाहे कंबोडिया, चाहे थाईलैंड, चाहे वियतनाम, चाहे श्रीलंका, बर्मा, तिब्बत, मंगोलिया, चीन, जापान। ये देखिए भारतीय संस्कृति की शक्ति देखी आपने।
He was the greatest Indian who ever lived. एक बुद्ध की प्रतिमा आपको दुनिया भर के कोने कोने में मिलेगी। भारतीय संस्कृति की ताकत देखिए। आप सॉफ्ट पावर की बात कर रहे हैं, सॉफ्ट पावर की ताकत देखिए। और मैं आपको एक चीज बनाने, बताना चाहता हूं, और मैं बड़ी हर्ष होता है मुझे ये कहते कि मेरा एक डायरेक्ट रिश्ता है भगवान श्री राम से और भगवान श्री कृष्ण से। वो भी फौजी थे, वो भी योद्धा थे, मैं भी योद्धा हूं, और हम योद्धाओं का उनके साथ बहुत ही खास एक लगाव है। ठीक है। और अगर आप श्री कृष्ण की साधना, भगवान राम की साधना करना चाहते हैं तो धर्म क्षेत्रे, युद्ध क्षेत्रे, युद्ध के मैदान में है वो जगह। इधर कोई मर रहा है, उधर कोई मर रहा है। और इस जीवन में मुझे भी ये सब देखने का, ये भयावह दृश्य देखने का एक भगवान की कृपा से अवसर प्राप्त हुआ। ना हन्यते हन्यमाने शरीरे, अरे इस शरीर के नाश हो जाने से इस आत्मा का नाश नहीं होता। जैसे मेरे शरीर पे ये कपड़े हैं, ये फट जाएं, चीथड़े चीथड़े हो जाएं, तो मेरे शरीर का नाश नहीं होगा, मैं दूसरा सूट डालूं। लेकिन हम ये सब पढ़ते हैं, लेकिन क्या हम इसको मानते हैं? ठीक है, कहना बड़ा आसान है, अगर जानना है तो मेरे साथ लड़ाई के मैदान में आओ, देखें जब ठंडा पसीना छूट रहा है। <laughs> मेरे दाएं लोग मर चुके हैं, मेरे बाएं मर चुके हैं, मैंने हाथ पकड़े हैं जवानों के जब वो आखिरी सांसें ले रहे थे, मैंने आखिरी बार पानी पिलाया है, मैंने अंतड़ियां बाहर आती देखी और दोनों हाथों से वो लड़का वापस अपने पेट में अंतड़ियां डाल रहा था। ठीक है, मैं आपको कहना चाहता हूं कि धर्म क्षेत्र, युद्ध क्षेत्र, अगर आप वाकई ही साधना करना चाहते हैं तो शमशान घाट में जाइए। शमशान घाट में साधना होती है, और इस साधना से भी बढ़ के शमशान घाट में तो चलो सब चित्त हो गए, शांत हो गए और चिटचिटा के अग्नि ले जा रही है उनको उड़ा के, ठीक है। लेकिन अगर आप लड़ाई के मैदान में देखें, यहाँ बम फट रहा है, उधर कोई चीख रहा है, वहां कोई हाय हाय कर रहा, वहां कर रहा, फिर आप बोले ना हन्यते हन्यमाने शरीरे, आपका दोबारा जन्म नहीं होगा, <laughs> आपका दोबारा जन्म नहीं होगा। इसलिए युद्ध क्षेत्र बहुत जरूरी है। अभी बात हो रही थी कि इस देश में एक परंपरा है जो केवल और केवल भारतीय है, और वो है संत सिपाही की परंपरा। संत सिपाही की परंपरा। भगवान राम क्या थे? संत सिपाही। भगवान श्री कृष्ण क्या थे? संत सिपाही।
अपने गुरु गोविंद सिंह जी क्या थे? संत सिपाही। महाराणा प्रताप क्या थे? संत सिपाही। और वहाँ पे आपके दक्षिण भारत में छत्रपति शिवाजी महाराज क्या थे? अगर कोई संत सिपाही की व्याख्या जानना चाहता है तो श्री अपने छत्रपति शिवाजी महाराज का चरित्र देखिए, भगवान राम का चरित्र देखिए, श्री कृष्ण का चरित्र देखिए। बाकी जगह सिपाही, जब मैं फौज में जाने वाला था तो वो बोले, क्यों फौज में जाना चाहते हो? वहाँ तो रम पीने वाले होते हैं, दारू पी के बस वो मस्त रहते हैं, राजसिक दृष्टिकोण वाले होते हैं, तुम क्यों जाना चाहते हो? मैंने कहा, साहब, मुझे फ्री टिकट हिमालय का मिल जाएगा। वैसे संन्यास लेने में लोग शायद you know बातें बनाए कि घर छोड़ के भाग गया, पढ़ाई नहीं कर सकता था, ये वो। अब तो मुझे सरकार पैसा दिया है और हिमालय के दर्शन लद्दाख से लेकर अरुणाचल प्रदेश तक हुए हैं। हिमालय तू केदारम, क्या बात। मैं आपको कहना चाहता हूँ कि देखिए, ramayana में, गीता में एक ऐसी युद्ध कला की विज्ञान बताया है जो आज भी उतना सार्थक है जितना उस टाइम पे था। लड़ाई के मैदान में दो नेगेटिव इमोशंस होती हैं, भावनाएँ होती हैं, जो कि हानिकारक हैं युद्ध में जीत के लिए। वो क्या है? पहला है भय और दूसरा है गिल्ट, ग्लानि। ठीक है, भय और गिल्ट जो है ये डिसऑर्गेनाइजिंग इमोशंस हैं, डिसऑर्गेनाइज कर देती हैं, उथल पुथल कर देती है मन के अंदर। ठीक है, जिसको डर लग गया उसको पचास बारी सिखाया है पीस टाइम रेजिमेंटल सेंटर में कि अरे भाई अगर तेरा फायर करते करते गोली लटक जाए चेंबर में तो ये तरीका है, उसको उतारो, फूंको, हिला के देखो, फिर चढ़ाओ और फायर करो। लेकिन सामने से फायर आया कलाशनिकोव का, टेररिस्ट ने पाँच गज से फायर किया, धड़ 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 आपके चली और आपके हाथ पैर कांप गए। हमने देखा है लोगों को भी ऐसे ऐसे कर रहा है, तो मारा थप्पड़, अबे तेरे को सिखाया तो है सारा, लेकिन क्यों नहीं कर पा रहा? नहीं कर पा रहा क्योंकि भय, भयभीत हो गया। जो डर गया सो मर गया। लड़ाई के मैदान में ये याद रखिए, जो डर गया सो मर गया। तो भय पे काबू करना है। इसीलिए गीता में बोला, मैं तेरे को डर किस चीज का है कि तू हमेशा हमेशा के लिए स्विच ऑफ हो जाएगा, लाइट्स आउट, बिजली गुल।
नहीं, अबे तेरा शरीर जाएगा, तू नहीं जाएगा। और ये जिसको समझ आ जाए वो फिर लड़ाई के मैदान में जिसका भय चला जाए। देखिए हमारे जो तमाम समस्त देवता हैं, एक हाथ इस मुद्रा में होता है, इसको क्या कहते हैं? अभय दान मुद्रा। मैं तुझे भय से मुक्त करता हूं। और जो भय से मुक्त हो गया, अरे वो सिकंदर है, उसे कोई नहीं कुछ कर पाएगा। वो भीषण से भीषण लड़ाई में जाएगा, हंसता खेलता आएगा। और हमारे फौज में कहते थे, साहब जी रोंदा आया, मरने की खबर लाके जाएगा। जो लड़ाई के मैदान में रोता रींगता आया कि वो मेरे को क्यों भेजा, उसको क्यों नहीं भेजा, <laughs> तू मरेगा, हंड्रेड परसेंट मरेगा। और दूसरी चीज है गिल्ट। देखिए गिल्ट मतलब किसी इंसान को मार डालना, आप समझते हैं आसान है? आप समझते हैं जब वो चीख रहा है और आप उसके गले में तलवार डाल रहे हैं तो आपके ऊपर असर नहीं होगा? हिल जाता है बड़े से बड़ा इंसान भी। और वो कलेजा रखना, और जब गिल्ट आता है, fear and guilt are the two negative emotions, ठीक है। अगर मैंने अपने दुश्मन के दर्द के दिल में भय डाल दिया, आधा मैदान फतेह। अगर मैंने गिल्ट डाल दिया, आधा मैदान फतेह। श्री रावण जैसा महायोद्धा, उसको जिसने इंद्र को हरा दिया था, जिसके बेटे ने इंद्र को हरा दिया था, इंद्रजीत, ठीक है, याद है, उसको मारना आसान था क्या? क्या उसको मारना बाएं हाथ का खेल था किसी का? नहीं, उसके मन में भय नहीं कर सकते थे आप उसको। अरे जो इतने युद्ध लड़के जीत चुका है उसको भयभीत कहां से करोगे, ठीक है। फिर भी भयभीत करने का प्रयत्न किया गया, हनुमान को भेजा और वो पूरी उजाड़ के आ गया, श्रीलंका आ गया। एक कर सकता है तो बाकी ख्याल कर ले, बाकी कौन आ रहे, ठीक है। तो जो भय डाला, लेकिन वो बड़ा पुराना योद्धा था, मजा हुआ योद्धा था। दूसरा डाला गिल्ट, जानकी को ले आया, श्राप था उसके ऊपर, वो हाथ नहीं लगा सकता था। ब्रह्म का श्राप था कि तो एक और को हाथ लगा, तेरा सर फूट जाएगा, टुकड़े टुकड़े हो जाएगा। तो छीन के ले आया नारी को, और बेचारी नारी को वहां रखा, लेकिन हाथ नहीं लगा पाया और गिल्ट से मरा जा रहा है। उसकी वाइफ बोल रही, उसके बच्चे बोल रहे, भाई बोल रहा, गिल्ट ने मरोड़ दिया।
मरोड़ दिया, कुछ नहीं कर पाया और बड़े से बड़ा योद्धा भी मार डाला। देखिए ये साइंस है। आज भी बैटलफील्ड में हम दुश्मन के मन में एक तो भय और दूसरा guilt. Just war, this is a just war. ये पाकिस्तानी ये टेररिज्म प्रमोट कर रहे हैं, इनके मन में वो ग्लानि आनी चाहिए। कुरान शरीफ में साफ लिखा है कि जिहाद में औरतों की जान, बच्चों की जान, बूढ़ों की जान बख्श दी जाए, ठीक है, लेकिन ये मार ही औरतें, बच्चे और बूढ़े रहे। तो हम जाके ये बोला करते थे ग्लानि। जब हम लड़ रहे थे जम्मू कश्मीर में, तो जब टेररिस्ट पकड़ते थे तो उसकी अच्छी आवभगत करते थे, अच्छी आवभगत करते थे, और उसके बाद वो गाने गाने शुरू होते। गाने गाना मतलब जो पूछो वो बोलता था, उसको कहते हैं सिंगिंग लाइक ए कैनरी। तो वो हमने उनका जब हाल किया तो फिर हम उसको बोलते थे, अबे तेरे को किस लिए भेजा? बोले साहब हमको बोला यहाँ नमाज पढ़ने की इजाज़त नहीं, यहाँ वो वो क्या कहते हैं मस्जिद से हम वो, वो अजान नहीं कर सकते, यहाँ मस्जिद जलाई जा रही है। मैं कहा अबे कुछ देखा? नहीं साहब यहाँ तो सब ठीक है। गिल्ट, इसके मन में ग्लानि डालो, ये लड़ नहीं पाएगा। ये है ramayana की, महाभारत की essential elements of combat management. अभी बहुत अच्छी बात हुई कि साहब ये सब हुआ भी था कि नहीं हुआ था। हमारे इतिहास को तोड़ मरोड़ कर उसका, उसका हनन किया जा रहा है, और ये हनन कर गए, माफ कीजिए, हमारे जो कॉलोनियल मास्टर्स थे वो हमारे इतिहास को तोड़ मरोड़ कर गए। और एक चीनी में कहावत है, अगर तुम एक सभ्यता को विध्वंस करना चाहते हो, नाश करना चाहते हो, उसके इतिहास को डिस्ट्रॉय कर दो, उसका इतिहास ही खत्म कर दो। तो हमें बोला गया साहब ये तो मनगढ़ंत कहानी है, ये असली थोड़ी ना हुआ, ये तो बच्चों को सुलाने के लिए कहानी है, ramayana महाभारत असली हुआ नहीं, बकवास करते हो आप। और फिर हमारे जब अंग्रेज चले गए तो एक वामपंथी इतिहासकार हमारे गले पड़ गए कि साहब वो तो गोरे थे, वो अंग्रेज थे, वो जो लिख गए वो सोलह आने सच है, हम अंग्रेजों के जमाने के जेलर हैं। कि मतलब <laughs> हर चीज विदेशी, हर चीज विदेशी बहुत ऊंची, और देशी का मतलब क्या था? ये तो देसी है साहब, हीन, गिरी हुई, बेकार, बेकार वस्तु। अरे साहब मेरा कहना आपसे यह है कि पचहत्तर साल हो गए आजादी के बाद, अब तो अपनी गुलामी की बेड़ियां यहां से निकालो।
गुलामी की बेड़ियां यहां से निकालो, अपना इतिहास बदली करो। अपने, मैं नहीं कह रहा कि आप इतिहास का भगवाकरण करिए, मैं कह रहा हूं, I am not asking for the saffronization of history, I am saying please put history on an empirical basis. Chinese भी जाते हैं पढ़ने अमेरिका में, लेकिन वो S T E M, science technology engineering maths, वो पढ़ने जाते हैं। ह्यूमैनिटीज हमने नहीं जाके पढ़ने देख, पढ़ते देखा चाइनीज को। हमारा इतिहास ऑक्सफोर्ड में लिखा जाएगा, हमारा इतिहास हार्वर्ड में लिखा जाएगा। भाई, क्या रूस का इतिहास ऑक्सफोर्ड में लिखा जाता है? क्या फ्रांस का इतिहास, चीन का इतिहास? तो हमारा ही इतिहास वहां से बन के क्यों आता है? लेकिन आ रहा है। और फिर हमें बोला जा रहा है साहब ये हुआ कि नहीं। हमारे बच्चे पूछते हैं, जैसे अभी बिटिया ने बताया कि बच्चे पूछे ये हुआ भी, ये महज कहानी है। मतलब ऐसा ये आ गया है कि जो हमारा इतिहास, it happened thus, is now twisted into, ये तो फेरी टेल है साहब, ये तो फेरी टेल है। लेकिन मैं आपको कह रहा हूं कि प्लीज इतना ज्यादा scientific evidence, so much more of scientific evidence is now available, satellite imagery, radio carbon dating, DNA mapping, archaeological evidence, archaeobotany, archaeozoology, geology, oceanography, paleo channel mapping and astronomy, जो बताता है साहब कि ये एविडेंस देखिए, लुक एट द एविडेंस। मैं नहीं कह रहा कि मैं, आप विश्वास करिए कि ये ये फलां ने कहा या उसने कहा, मैं कह रहा हूं go by the evidence, go by empirical facts. और कंप्लीट डिस्टॉर्शन हो गया है हमारी क्रोनोलॉजी का और हमारी जो जो हमारे वेदास, महा रामायण और महाभारत, और जो ये अंग्रेज इसको ट्विस्ट कर गए हमारी जो जो कि क्रोनोलॉजी है, ये मैं आपको जरा समझाऊं एक मिनट। ये देखिए, ये है मैक्स मुलर साहब, मैक्स मुलर, ठीक है, वो लाए गए एक जर्मन इतिहासकार, और उन्होंने हमारा पूरा वेदों का अनुवाद किया, बहुत अच्छा उन्होंने योगदान दिया, लेकिन उन्होंने अनुवाद किया with a motive, and the motive was to prove the the legality of colonial rule in India, ठीक है। और ये देखिए, ये उन्होंने कहा कि जो वेद हैं they were written in 1002 hundred BCE. So how did he come to this magic figure? ये इस जादुई फिगर पे कैसे आए? Very simple back of the envelope calculation. He took a pen, he took a paper, <laughs> I know, and he sat down and he said, the Sutra literature of the Buddhists is datable to 600 BCE. Give 200 years for each of the separate books. Aranyaks 200 years, Brahmans 200 years, Vedas 200 years, 1200 years, Quod erat demonstratum, QED. This is the back of the envelope calculation. Show me one shred of empirical evidence to prove what you are saying. But do you know something? ये date is a Max Muller fatwa. आप जानते हैं फतवा क्या होता है? टेररिस्ट का जो फतवा होता है, <laughs> ये फतवा बन गया है साहब। इसको, this is an axiom of Indian history. Dare you question it? The Marxist historians, the liberal historians of India, the Romila Thapars, the Irfan Habibs and the Sharmas will have you for breakfast. खा जाएंगे साहब आप। ये कैसे आप बदली कर सकते हैं? मेरा सीधा सवाल है साहब, आप इस तथ्य पे पहुंचे कैसे? अब मैं भी कागज पेंसिल लूं, बोला साहब ये, ये मेरे को सपना आया, मैंने बोल दिया। Now you see what happens from there. Next, uh, if you see what happens from there, ये है बिरहाना। ये बिरहाना, ये हरियाणा के अंदर सरस्वती नदी के साथ जो हमारी सिंधु घाटी सभ्यता, so called Indus Valley Civilization. Are you aware कि 80% settlement, 80% sites were not along the Indus River but the Saraswati River. ठीक है, और वो है एक, और उसको जब कार्बन डेट किया गया, 8000 years before present are the upper layers. The lower layers are 9500 years. Radio isotope carbon dating. अब should I go for that back of the envelope calculation or this? But हमें कहा जा रहा है नहीं साहब, ये सब कुछ भी कर लो। हमारे मैक्स मुलर कह गए, अरे रामचंद्र कह गए, पिया से तो हमने सुना था, लेकिन मैक्स मुलर कहें, कक्का जी कहें और मैक्स मुलर कहें, ये हमने नहीं। और that it should become an immutable truth कि आप इसको हिला नहीं सकते साहब। नेक्स्ट, सॉरी, एक there is a very nice book, बहुत अच्छी किताब है, जरूर प-, इसको पढ़िए, Yuval Noah Harari, Sapiens, a history of humankind. बहुत अच्छे कई तथ्य निकाले हैं, इजरायली ऑथर है। इसने कहा कि जो आग थी वो साहब 8 लाख साल पहले आदम जाति ने उसका इजाद कर लिया था। मतलब कहीं बिजली गिरी, वहाँ से उसने जला ली अपनी आग, और आग उसको पता चले अरे साहब। और उसके बाद 3 लाख साल पहले fire was in wide spread use, right. और इसकी वजह से देखिए आदम जाति जानवरों से ऊपर उठ के कहाँ से कहाँ आ गई। नहीं तो आपका और शेर का क्या मुकाबला है। शेर की और भालू की जो रीछ की खाल है उस पे भी बाल है, आप वार करो तो उसको नहीं लगेगी। आपकी कोई खाल पे बाल नहीं है साहब, आपको एकदम चोट पड़ेगी। दौड़ना है तो शेर आपको, अ, आप शेर के साथ दौड़ नहीं सकते। लेकिन आज इन सबको हमने जू में डाल के रखा हुआ है। क्यों? अग्नि। इसलिए आप समझे कि वेदों में अग्नि क्यों पूजी जाती है। अग्नि देवता, इसने हमको उठाया, राइट। और ये जो है, अब आप जेंड अवेस्टा पढ़ें, अग्नि, fire is, is you know the greatest divinity is fire. एक और चीज हुई, 70,000 से 40,000 साल पूर्व कॉग्निटिव रेवोल्यूशन हुई मैनकाइंड में, राइट। कॉग्निटिव रेवोल्यूशन मतलब आदमी के दिमाग का अद्भुत विकास हुआ। जो केव पेंटिंग्स हैं all over the world, Europe में, अफ्रीका में, इंडिया में, suddenly you find a creative burst in cave art. कितने स-, अ, हजार साल पहले? 70 से 40,000 साल पहले। और इससे लैंग्वेज डेवलप हुई, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डेवलप हुई, ठीक है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ कि fictive realities, communication in radical new ways, और इससे क्या हुआ, ये जो क्वांटम रेवोल्यूशन कैसे हुई, this quantum jump in human thinking abilities. एक तो जब आपने आग का इस्तेमाल शुरू किया, आपने खाना पकाना शुरू किया। अब जो खाने को डाइजेस्ट करने में एनर्जी लगती थी वो स्पेयर हो गई आपकी। अब समझ रहे हैं, आपने शेर देखे हैं, शिकार मारकर 2 दिन 3 दिन ऐसे बैठ जाते हैं, हा, हा, अपना करते हुए, क्योंकि उनको पचाना है, वो एसिड ने सारा मीट को गलाना है। आप समझ रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? ये एनर्जी बच गई तो मेरे दिमाग में गई। The blood flow to your brains increased by 35%. Alright, और इससे आपका विकास जानवरों के ऊपर हुआ।
वानरों के ऊपर हुआ, आग से, अग्नि से, एक। और दूसरी जो थियोरी है, ये युवाल नोहा हरारी ने नहीं कहा, उसने कहा कि जो साइकोट्रोपिक प्लांट्स थे वो इस्तेमाल करने शुरू किए। सोम, वेदों को पढ़िए तो उसमें सोम का मेंशन है, psychotropic plant, psilocybin, ayahuasca, DMT, dimethyl tryptamine, ये गॉड मॉलिक्यूल, ये सब आए। आपने जब इंजेस्ट करने शुरू किए, ब्रेन की सर्किटरी चेंज हुई, लैंग्वेज आई, एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग आई, और कितने आप जो है वो बढ़ गए। और अब जो थे, देखिए आदम जाति तब तक केवल, बच्चे ने पूछा कि साहब उस वक्त आज कह रहे हैं कितने दस हजार साल पहले, सात हजार साल पहले हुआ, तो क्या इतनी बड़ी फौज हो सकती थी? हो सकती थी, युवल नोहा हरारी कह रहा। Because देखिए जो, जो, जो वानर ग्रुप हैं वो सौ या डेढ़ सौ के होते हैं, फेस टू फेस रिकग्निशन वाले। उससे ज्यादा बड़ी फौज इकट्ठी करनी है तो आपको लैंग्वेज का इस्तेमाल करना पड़ेगा। When language came, you could assemble huge hosts. और ये जो आदम जातियां थी, stone age man, they destroyed the Neanderthals, Homo erectus, Denisovans, they destroyed them. That means large scale warfare आज से कोई दस हजार साल पहले चल रहा था। रामायण की कहानी कहानी नहीं है साहब, ये युद्ध आपके साइंटिस्ट कह रहे हैं हो सकता था, हो सकता था, पहले नहीं मानते थे। पहले जो पैराडाइम था was defined, I am sorry, by the Bible कि वर्ल्ड स्टार्टेड 4500 इयर्स BCE, तो उसके पहले हो ही क्या सकता है। अरे साहब वो जो कार्बन डेटिंग करी है, माफ कीजिए, I don't mean to disrespect the Bible, but जो कार्बन डेटिंग की है that is 9500 years radio carbon dated. तो अब we have to अपना इतिहास जरा खुद हमको अपने हाथों लेना है, and we have to go by facts, we don't have to invent stories, we have to go by facts. एक बड़ा डॉक्टर हमारे अब्दुल कलाम साहब हमारे राष्ट्रपति थे, उन्होंने बहुत एनकरेज किया हमारे साइंटिस्ट को, हमारे हिस्टोरियंस को कि साइंस के ऊपर जाके आप फैक्ट्स चेक करें। तो एक मैडम सुधा बाला हैं, मैं उनकी किताबें प्रेजेंट करके जाऊंगा यहाँ पे, और अगली बार जो कॉन्फ्रेंस होती है मेरी गुमाश्ता जी से हाथ जोड़कर विनती है उन्हें ज़रूर बुलाएं, ज़रूर सुनें। बहुत ज़बरदस्त काम उन्होंने किया है। और उन्होंने क्या किया, दो सॉफ्टवेयर हैं हमारे पास आजकल, उसको बोलते हैं एक प्लानिटोरियम सॉफ्टवेयर, प्लानिटोरियम गोल्ड, और दूसरा स्टेलेरियम सॉफ्टवेयर।
महर्षि वाल्मीकि ने ramayana में जो एग्जैक्ट नक्षत्रों की पोजीशन थी वो रिकॉर्ड की हुई है, राम के जन्म पे, राम के वनवास पे, युद्ध पे, सब जगह, और बड़ी डिटेल्ड है वो। वो लेके उन्होंने इस सॉफ्टवेयर में लगाई और इसके साथ रेडियो कार्बन डेटिंग के साथ जो मैच किया है उन्होंने, अब जो है बहुत ही एक्यूरेट डेटिंग करी है, very accurate dating based on a scientific basis. ये जो प्लानिटोरियम सॉफ्टवेयर है ये स्टिमुलेट करता है डे टाइम और night time sky computer screen पे, जो कि उस टाइम हुई होगी based on the observation, astronomical observation, जिसकी अभी पिछले सत्र में बात की जा रही थी। तो ये जो है उन्होंने 40 साल 5116 बीसीई से लेकर 5076 बीसीई जबकि ये युद्ध हुआ, ये पूरा सॉफ्टवेयर जनरेट किए हैं day and night sky simulations. और उसकी बुनियाद पे दूसरा फिर उन्होंने स्टेलेरियम सॉफ्टवेयर यूज किया और उन्होंने कहा कि जो भी इसको कंपेयर किया दोनों सॉफ्टवेयर को और उनसे उन्होंने डेट्स निकाली हैं। और ये डेट्स आप देखिए, जो मेहरागढ़ ये बलूचिस्तान में है, ठीक है, वहां पहले सेटलमेंट्स उन्होंने फिक्स सेटलमेंट्स एग्रीकल्चरल रेवोल्यूशन के बाद शुरू करी मैनकाइंड की।
Sir, may, may please conclude, sir.
बस वी विल जस्ट कंक्लूडिंग। और उसमें देखिए वो 10,000 साल पूर्व आ रहा है, 9,000 साल पूर्व। ये जो ऋग्वेद है ये 9,000 से 8,200 साल पूर्व आ रहा है। और भगवान राम का जन्म सॉफ्टवेयर के बेसिस पे 7,114 वर्ष बिफोर प्रेजेंट, ये बिल्कुल रिकॉर्ड हो गया है। ये बोले कि साहब मैक्स मुलर ने नहीं कहा कि वो साहब बिल्कुल सही थे और बाकी हम सब भूरे श्वेत काले गलत, माफ कीजिए, ये साइंटिफिक है। और ये it is borne out by radio carbon dating, not just one method, two methods, and then archaeological और, और भी जो मैं मेथड। और महाभारत की डेट 5114 साल आती है, अथर्ववेद 4300 पे आता है। और देखिए ये जो और साइंटिफिक बेसिस थोड़ा एविडेंस मैं बस खत्म करूंगा, दो स्लाइड और दिखा के, और दो विजुअल स्लाइड्स हैं। ये होलोसीन सी लेवल, होलोसीन ये प्रेजेंट ईरा है जो हमारी मौजूदा ईरा है, और ये वो कह रहे हैं, इस पे एक पेपर किया है हमारे जो कि, अ, अ, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी, उन्होंने जर्नल ऑफ जियोलॉजिकल सोसाइटी में पेपर पब्लिश किया है कि सात हजार साल पहले जो हमारा सी लेवल था वो तीन मीटर कम था, यानी तीन से नौ फुट कम था। मतलब कि जो राम सेतु है सात हजार साल पहले उस पे पानी नहीं था, उसके ऊपर आप उस पे चल सकते थे, वो पुल था। ये साइंस कह रही है साहब, ये साइंस कह रही है। और इसकी फिर नासा ने पिक्चर्स भी बनाई है। वो बोलते हैं picture is worth a thousand words. इसके साथ मैं अपना वक्तव्य खत्म करूंगा। ये देखिए, श्रीलंका, मन्नार और उसके बीच में ये Adams bridge, Ram Setu, series of little islands जिसको जोड़ा गया है पत्थर डाल के। और आप इसकी क्लोजअप सैटेलाइट फोटो देखें तो ramayana में लिखा है कि वो रस्सियां लगाई गई थी दोनों और बीच में भर दिया गया था पत्थर। और वो आज से सात हजार साल पहले, अभी हमने ramayana की डेट निकाली, सात हजार साल पहले साहब इस पे आप चल सकते थे। आज नौ दस फुट पानी के नीचे है, लेकिन सात हजार साल पहले you were walking on this, this bridge. बहुत बहुत आभार, आपने इतना पेशेंटली सुना। Thank you. जय भारत, जय हिंद।
Jai Hind, Major General G D Bakshi sir, who has witnessed all sorts of the war and led the country, the security forces, and he emphasized on dealing with and fighting with fear and guilt. He is the saint soldier. Thank you very much.